Hello friends mere channel technical madhuram पर आपका स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, जैसा कि दोस्तों आपने वीडियो का टाइटल एंड थंबनेल देख लिया होगा, जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको जो E-ila Application है इसका जो मॉड्यूल नंबर 4 है उसके क्वेश्चन आंसर बताने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, मॉड्यूल नंबर 4 के क्वेश्चन आंसर को आज मैं आपको जो है अच्छे से जो है एक्सप्लेन करने वाला हूँ और दोस्तों साथ ही मैं तर्क सहित उत्तर भी बताने वाला हूँ और कौन से क्वेश्चन का कौन सा आंसर है वो सब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। और दोस्तों वीडियो को जो है ना पूरा देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और वीडियो को अंत तक देखिएगा, तभी आपको वीडियो समझ में आएगा। क्योंकि दोस्तों आज मैं आपको मॉड्यूल नंबर 4 की क्वेश्चन आंसर बताने वाला हूँ। और दोस्तों अगर आपने मॉड्यूल नंबर 1, 2 एंड 3 के क्वेश्चन आंसर की वीडियो नहीं देखी है तो दोस्तों तीनों ही वीडियो की लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रही है, दे रखी है, तो आप जाके जो है चेकआउट कर सकते हैं मॉड्यूल नंबर 1, 2 एंड 3 के क्वेश्चन आंसर की वीडियोस को। एंड फ्रेंड्स आज जो है मैं आपको मॉड्यूल नंबर 4 के क्वेश्चन आंसर बताने वाला हूं। और दोस्तों उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल technical madhuram पर नए हैं तो दोस्तों मेरे चैनल technical madhuram को अभी के अभी subscribe kr lijiye और बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जो है मिलता रहे। क्योंकि दोस्तों इसी प्रकार की जो है E-ila application, icds cas, com care L T S, knowledgeable point, study point से रिलेटेड वीडियो जो है मैं मेरे चैनल पर लाता ही रहता हूं। तो जाइए अभी के अभी subscribe kr लीजिएगा और साथ में दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर दे दीजिएगा। आप चाहे तो अपनी राय हमें शेयर कर सकते हैं कमेंट करके, कमेंट भी जरूर कर दीजिएगा और दोस्तों वीडियो को जो है शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों बिना वक्त गवाए वीडियो को स्टार्ट कर ही लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं टेक की बात technical madhuram के साथ। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख ही पा रहे हैं E-ila application को, तो दोस्तों सबसे पहले आपको जो है E-ila application को ओपन कर लेना है। जैसा कि दोस्तों मैं अभी कर रहा हूँ इसको ओपन, तो आपको भी इस प्रकार से कुछ ओपन कर लेना है एंड आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। और दोस्तों जैसा कि दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में मॉड्यूल नंबर 4 के क्वेश्चन आंसर बता रहा हूँ और साथ ही में ये जो मॉड्यूल नंबर 1, 2 एंड जो 3 है इसके क्वेश्चन आंसर की वीडियो भी जो है उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं और देख सकते हैं मॉड्यूल नंबर 1, 2 एंड 3 के क्वेश्चन आंसर। और आज हमारा जो है मॉड्यूल नंबर 4 जो है चलने वाला है, इसके क्वेश्चन आंसर मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में, तो वीडियो को जो है ना पूरा देखिएगा, ठीक है। एंड यहाँ पे आपको मैं बता देता हूँ हमारा जो मॉड्यूल नंबर 4 है उसका नाम है स्तनपान का अवलोकन। तो दोस्तों अब जो है सबसे पहले आपको जो है मैं आपको बता देता हूँ, आपको जो है पाठ्यक्रम देखे पर क्लिक करना है, रेड बटन पर पाठ्यक्रम देखे जिसमें लिख रहा है तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे जो है हमारा पहला अध्याय आ जाता है। तो वो जो पहला अध्याय है हमारा वो है स्वस्थ शिशु के स्तनपान का अवलोकन। तो दोस्तों आप चाहे तो ये जो हमारा पहला जो है अध्याय है इसके जो क्वेश्चन आंसर है उसके हिंट के लिए आप चाहे तो इस वीडियो को देख सकते हैं, बाकी तो आपकी मर्जी है। जैसे कि दोस्तों मैं आपको समझा ही रहा हूँ तो आपको देखने की ज़रूरत नहीं है, आप चाहे तो फिर भी जो है इस वीडियो को देख सकते हैं हिंट के लिए, ठीक है। तो अभी जो है यहाँ पे ये जो तीर का निशान है इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ।
ठीक है, तो जैसे मैं इस तीर के निशान पर क्लिक करता हूँ तो दोस्तों यहाँ पे जो है मेरा पहला अभ्यास आ जाता है और यहाँ पे क्वेश्चन दे दिए हैं इसने। एंड यहाँ पे जो है फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक स्वस्थ शिशु सामान्यतः कुल कितने मिनट तक एक बार में स्तनपान कर पाता है? तो फर्स्ट का जो है हमारा आंसर है वो है फ्रेंड्स दस। जी हाँ गाइस दस। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको मैं समझा देता हूँ, एक स्वस्थ शिशु सामान्यतः कुल दस मिनट तक एक बार में स्तनपान कर पाता है। एंड अब जो है मैं सेकंड क्वेश्चन पे आ जाता हूँ। सेकंड क्वेश्चन है, एक स्वस्थ या पूर्ण समय में पैदा हुआ बच्चा दूध निकलने से पहले कितनी बार स्तन चूसता है? तो सेकंड का आंसर आ जाता है हमारा दस से पंद्रह बार। तो यहाँ पे जो है थर्ड ऑप्शन दस से पंद्रह बार जो है वो चूसता है। ठीक है, अब इसको एक बार समझा देता हूँ। एक स्वस्थ या पूर्ण समय में पैदा हुआ बच्चा दूध निकलने से पहले दस से पंद्रह बार स्तन चूसता है। ठीक है, तो ये आंसर है दस से पंद्रह बार। और यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन आ जाता है हमारा, एक स्वस्थ बच्चा एक बार के स्तनपान में कम से कम एक स्तन का पूरी तरह से और दूसरे स्तन का कुछ भाग खाली कर देता है। तो इसका आंसर है फ्रेंड्स सही, मतलब ये जो है सही है। तो एक स्वस्थ बच्चा एक बार में स्तनपान में कम से कम एक स्तन का पूरी तरह से और दूसरे स्तन का कुछ भाग खाली कर देता है। जी हाँ, वो खाली कर देता है, बिल्कुल सही है। ठीक है, तो हमारा फर्स्ट का आंसर आ जाता है दस, सेकंड का आंसर आ जाता है दस से पंद्रह बार और थर्ड का आंसर आ जाता है सही। अब मैं जो है यहाँ पे परिणाम पर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे कि दोस्तों आपको भी क्लिक कर लेना है। एंड दोस्तों यहाँ देख सकते हैं फर्स्ट भी हमारा सही है, सेकंड भी हमारा सही है एंड जो है थर्ड भी हमारा क्वेश्चन जो है सही है। अब दोस्तों यहाँ पे जो है हमारा सेकंड अध्याय है उस पर जाता हूँ मैं, अगले अध्याय पर जाए पर क्लिक कर रहा हूँ और हमारा जो सेकंड अध्याय आ जाता है वो है फ्रेंड्स कमज़ोर शिशु और बीमार शिशु के स्तनपान में अंतर। सो, यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे एक वीडियो है, तो आप चाहे तो इसे देख सकते हैं हिंट के लिए। मैं आपको बताता हूँ, आप चाहे तो इस पर क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हैं। हिंट के लिए आपको जो क्वेश्चन दिखेंगे वो आप जो है इसमें देख सकते हैं। इसमें आपको जो है क्वेश्चन का आंसर कहीं जगह पर मिल जाता है। ठीक है, तो अभी जो है यहाँ पे देख सकते हैं। और ये जो हमारा दूसरा अध्याय आ जाता है कमजोर शिशु और बीमार शिशु के स्तनपान में अंतर। अब मैं यहाँ पे जो है ये जो राइट वाला तीर का निशान है इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं क्लिक करूँगा तो दोस्तों हमारा जो है दूसरा अभ्यास आ जाता है और जो दूसरा अभ्यास है उस पर हमें कुछ क्वेश्चन जो है मिल जाता है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, उससे पहले आपको मैं जो है ऊपर वाला नोट पढ़ा देता हूँ। तो वो है, यहाँ कुछ प्रश्न दिए गए हैं, आपका कार्य सही उत्तर चुनकर प्रेषित पर क्लिक करना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा, जब शिशु बीमार पड़ते हैं तो स्तनपान करना कम कर देते हैं। तो ये आंसर सही है, यानी कि दोस्तों इसमें जो है ये क्वेश्चन है ये सही है कि गलत। तो अभी जो है इसका आंसर आपको बताता हूँ, इसका आंसर है दोस्तों सही। तो सही पर आपको टिक कर लेना है, सही पर आप जैसे टिक कर लेंगे तो आपका जो है यहाँ पे टिक मार्क हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, समझा देता हूँ आपको एक बार में। जब शिशु बीमार पड़ते हैं तो स्तनपान करना कम कर देते हैं।
तो ये जो है बिल्कुल सही है, जब शिशु बीमार पड़ते हैं तो वो स्तनपान करना कम कर देते हैं, बिल्कुल सही है। अब सेकंड क्वेश्चन आ जाता है हमारा, कमज़ोर जन्मे बच्चों के बीमार होने की संभावना ज़्यादा होती है। तो इसका आंसर आ जाता है हमारा, मैं आपको बता देता हूँ, इसका आंसर दोस्तों सही। जी हाँ दोस्तों, इसका आंसर सही, आपको टिक कर देना है सही पर। कमज़ोर जन्मे बच्चों के बीमार होने की संभावना ज़्यादा होती है। जी हाँ दोस्तों, उनके जो है जो कमज़ोर बच्चे होते हैं उनके बीमार होने की संभावना ज़्यादा होती है। दोस्तों तीसरा क्वेश्चन आता है हमारा, तो वो तीसरा क्वेश्चन है, देख सकते हैं आप, बीमार शिशुओं को कम स्तनपान कराने की आवश्यकता होती है। तो जो है इसका आंसर आ जाता है हमारा फ्रेंड्स गलत। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको जो है मैं आपको बताता हूँ इसका आंसर है हमारा गलत। और दोस्तों वो कैसे, वो भी मैं आपको बताता हूँ। जो बीमार शिशु होते हैं उनको जो है स्तनपान कराने की आवश्यकता बहुत ज़्यादा होती है, तो उन्हें जो है ये जो है आंसर सही होना चाहिए। तो पर यहाँ पे आप देख ही पा रहे होंगे बीमार शिशुओं कम स्तनपान, यहाँ पे कम लिख रहा है इसलिए मैंने गलत किया है। अगर दोस्तों कम को हटा देते तो स्तनपान कराने की आवश्यकता होती है तब सही आता, और अगर कम है तो गलत है, क्योंकि फ्रेंड्स बीमार शिशुओं को जो है कम स्तनपान कराने की आवश्यकता होती है, इसका आंसर जो है गलत है। और अगर कम को हटाए थे तो दोस्तों ये आंसर सही होता। तो अभी जो है यहाँ पे ये आंसर गलत है, तो अभी यहाँ पे मैंने गलत पर टिक कर दिया और आपको भी कर देना है। तीन क्वेश्चन हमने जो है दे दिए हैं, तो पहले में आएगा सही, दूसरे में सही एंड तीसरे में गलत। तो दोस्तों यहाँ पे जो है मैं परिणाम पर क्लिक कर देता हूँ और आपको भी क्लिक कर लेना है। मैं परिणाम पर क्लिक कर दिया और यहाँ देख सकते हैं आप, फर्स्ट वाला क्वेश्चन हमारा करेक्ट है, सेकंड भी करेक्ट है एंड साथ ही में फ्रेंड्स हमारा जो है थर्ड क्वेश्चन वो भी करेक्ट है। एंड इस प्रकार से आपके ग्रीन जो है इंडिकेटर आ जाता है क्वेश्चन पर, तो वो जो है करेक्ट होता है आपका आंसर। एंड यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख ही पा रहे होंगे अगले अध्याय पर जाए, तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप अगले अध्याय पर जाएं, इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों हमारा जो है लास्ट वाला अध्याय जो है तीसरा वो आ जाता है। और दोस्तों तीसरे अध्याय का नाम है हमारा स्तनपान के अवलोकन और परामर्श के मूल सिद्धांत। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख ही पा रहे होंगे स्तनपान के अवलोकन और परामर्श के मूल सिद्धांत। तो आप चाहे तो इस वीडियो को देख सकते हैं हिंट के लिए, लेकिन दोस्तों आप जो है मेरी वीडियो देख ही रहे हैं तो दोस्तों आपको देखने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि मैं आपको अच्छे से समझा ही रहा हूँ। तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि मैं कैसा समझा रहा हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स अभी जो है ये जो हमारा तीर का निशान है ये राइट वाला, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ क्योंकि हमारा लास्ट अध्याय है, तो इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने इस पर क्लिक कर दिया। एंड दोस्तों हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, शिशु बीमार है तो आपको उसके यहाँ जल्द से जल्द गृह भेंट करनी होगी। तो फर्स्ट का आंसर आ जाता है हमारा सही। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको जो है उसके उनके जो है गृह भेंट जल्द से जल्द करनी होगी। अगर शिशु बीमार है तो आपको वहाँ पे जो है गृह भेंट जल्द से जल्द करनी होगी। इसका आंसर आता है सही। एंड सेकंड क्वेश्चन है हमारा, घर पर प्रसव होने पर जन्म के तुरंत बाद शिशु को स्तनपान नहीं कराना चाहिए।
तो इसका आंसर आता है हमारा गलत। तो आपको गलत पर टिक कर देना है। एंड आपको समझाता हूँ, घर पर प्रसव होने पर जन्म के तुरंत बाद शिशु को स्तनपान नहीं कराना चाहिए। अगर यहाँ पे दोस्तों नहीं को हटा देते हैं तो दोस्तों कराना चाहिए, यानी कि स्तनपान कराना चाहिए, तो दोस्तों यहाँ पे आंसर आता सही, लेकिन दोस्तों इन्होंने नहीं कर दिया, इसका मतलब है गलत। या दोस्तों अगर घर पर प्रसव होने पर जन्म के तुरंत बाद शिशु को स्तनपान नहीं कराना चाहिए, तो इसका आंसर आता है गलत। तीसरा क्वेश्चन है हमारा, अस्पताल से घर वापस आने के कितने दिन के अंदर नवजात शिशु की माता से भेंट करनी चाहिए? तो तीसरा जो क्वेश्चन है हमारा उसका आंसर आता है दोस्तों आंसर एक दिन, यानी कि एक दिन के अंदर जो है आपको उससे जो है घर भेंट करनी चाहिए। अस्पताल से घर वापस आने के कितने दिन, यानी कि अस्पताल से घर वापस आने के एक दिन के अंदर नवजात शिशु की माता से भेंट करनी चाहिए। तो फोर्थ क्वेश्चन पे आता हूँ मैं, एंड लास्ट क्वेश्चन है हमारा इस मॉड्यूल का, और ये जो है तीसरा अभ्यास चल रहा है। तो यदि शिशु आवश्यकता अनुसार ताकत से स्तनपान नहीं कर रहा हो तो आप परिवार को क्या सलाह देगी? तो फोर्थ आंसर आता है हमारा तुरंत अस्पताल जाने की। तो फ्रेंड्स हमारा जो तीसरा ऑप्शन है तुरंत अस्पताल जाने की, तो ये आप उनको सलाह देगी। जी हाँ दोस्तों, यदि शिशु आवश्यकता अनुसार ताकत से स्तनपान नहीं कर रहा हो तो आप परिवार को तुरंत अस्पताल जाने की सलाह देगी। तो आपको यहाँ जो है फर्स्ट पे आएगा हमारा आंसर सही, सेकंड में आएगा हमारा आंसर गलत, थर्ड में आएगा हमारा आंसर एक दिन, और फोर्थ में आएगा हमारा आंसर तुरंत अस्पताल जाने की। ठीक है, एंड आपको जो है अब यहाँ पे परिणाम पर क्लिक कर देना है, जैसे कि दोस्तों मैं कर रहा हूँ। और दोस्तों हमारे सारे आंसर जो है करेक्ट है। फर्स्ट दोस्तों हमारा आंसर करेक्ट है, सेकंड भी करेक्ट है, एंड दोस्तों थर्ड भी करेक्ट है, एंड जो है हमारा लास्ट वाला जो है फोर्थ वो भी करेक्ट है। अब इस प्रकार से आपको आंसर देना है और यहाँ पे अगले अध्याय पर जाएँ, इस पर क्लिक कर देना है। ठीक है, तो हमारा जो है मॉड्यूल नंबर फोर जो है कंप्लीट हो चुका है। और दोस्तों इस बार दोस्तों जो है मैंने बहुत दिनों में जो है वीडियो डाली, तो दोस्तों सॉरी उसके लिए। एंड अब जो है बैक टू बैक मैं वीडियो डालने ही वाला हूँ। मॉड्यूल नंबर फाइव पर भी जो है क्वेश्चन आंसर की वीडियो वो भी आने वाली है। और module number one two and three के क्वेश्चन आंसर की वीडियो नहीं देखी है तो जाइए डिस्क्रिप्शन में, लिंक तीनों वीडियो की मिल जाएगी आपको डिस्क्रिप्शन में, जाके आप module number one two and three की जो है क्वेश्चन आंसर की वीडियो भी देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, सो अभी जो है मैं यहाँ पे बैक आ जाता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं जो है बैक आ चुका हूँ। और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया मॉड्यूल नंबर फोर के क्वेश्चन आंसर, और दोस्तों आपको अच्छे से समझाया भी होगा, तर्क सहित भी समझाया है और कौन से क्वेश्चन का कौन सा आंसर है वो अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो आप अपनी राय हमें जो है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को साथ ही में लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा इस वीडियो को। और दोस्तों मॉड्यूल नंबर फाइव के जो क्वेश्चन आंसर की वीडियो है वो भी जल्द आने ही वाली है। और friends module number one two and three के जो क्वेश्चन आंसर की वीडियो है उनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके चेकआउट कर सकते हैं। और दोस्तों अब जो है मैं लगातार जो है one by one step by step यानी कि बैक टू बैक जो है वीडियो आने ही वाली है। और दोस्तों मैं जो है बहुत दिनों बाद डली इस बार वीडियो, तो उसके लिए सॉरी। एंड अब जो है मॉड्यूल नंबर फाइव की वीडियो भी मैं बनाने ही वाला हूँ और जल्द भी आने ही वाली है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में आपको इतना ही बताना चाहूँगा मॉड्यूल नंबर फोर के बारे में। और दोस्तों नेक्स्ट वीडियो आएगी मॉड्यूल नंबर फाइव के ऊपर, क्वेश्चन आंसर के ऊपर। और दोस्तों 21 के 21 जो है मॉड्यूल मैं आपको कंप्लीट करवाऊंगा, तो निश्चिंत रहिएगा आप। एंड अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाइए यार अभी जो है रेड कलर का जो सब्सक्राइब बटन है उसको प्रेस कर दीजिए और बेल आइकन दबा के ऑल पर सेट कर दीजिए, ताकि आपको जो है मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे, क्योंकि इसी प्रकार की वीडियो जो है मैं, मैं मेरे चैनल पर लाता रहता हूँ। तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिएगा। मैं किसी नए वीडियो में मिलता हूँ आपको किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, थैंक यू।